कि आप सब्सक्राइब कर देखकर पता चली गया होगा आप सबको कि आज मैं लफ लस्ट और लॉस्ट के ऊपर रिडिंग लेकर आई हूँ अज आपके पार्टनर की फीलिंगस अपडेटेट कैसी है करेंट इनर्डीशन की कैसी है किया वो आपके लिए प्यार में और प्यार की भावनाएं आपके यह कैसी है ना क्या वो आपके लिए प्यार फिल कर रहे है या फिर वो आपके लिए डिजायर्स फिल कर रहे है लश्ट यानिकी डिजायर्स सेक्शल एट्राक्शन की भावनाय होती है फिजिकल एट्राक्शन की भावनाय होती है फिजिकल नीड्स की जो बाते होती है ना या पिर वो आपके लिए loss फिल कर रहे हैं कि उन्होंने जो है आपको गुमा दिया है खो दिया है और वो उस पे regret कर रहे हैं तो यह तीन चीज जो है आज आपकी रिडिंग में होने वाली है आपकी पार्टनर की exact current feelings आपको लेकर इस relationship को लेकर कैसी है इसी पर हम आज जो है रिड करना है पर पार्टनर के लिए उनका ही नाम का चुनना होगा तो रिडिंग स्टार्ट करने से पहले मैं चाहती हूं कि आप सभी positive energy में रहिए आपके पार्टनर ने आपके साथ कुछ भी क्यों ना किया होगा इस आपको उन्हें माफ करना है ठीक है आपको उन्हें माफ कर देना है क्योंकि इसे ही हम कहते है कर्मा जब तक आप उन्हें माफ नहीं करोगे तो उनका भी कर्मा कहीं ना कहीं आटक जाएगा वह भी हील नहीं हो पाएंगे वह भी आपके करीब नहीं आप आएंगे आपकी तरफ आने में हिच की चाहाट होगी आपकी negative energy उनको आप से पाइल नबबर 10 सब्सक्राइं नहीं सब्सक्राइब में मैं रखा है ऐपकान सब्सक्ति पास्पी एसक्स कि लगिए हमारा फान पाइल नमबर टू में है एफडी एमवी ओ सी एल जी क्योटी आर और वाई यह है पाइल नमबर टू तो आप अपने आपको जो है पॉजिटिव एनरजी में रखिए मेडिटेशन मेनिफेस्टेशन किसी भी जड़िया का आप जो है इस्तेमाल कर सकते हो पॉजिटिविटी क कर लिजिए अपने पाइल को सेलेक्ट आपकी पाश कुछ समय है तब तक मैं अपना पानी पीलू तो गाइस आई होप आपने अपना पाइल सेलेक्ट कर लिया है चलिए स्टार्ट करते हैं आपके रिडिंग पाइल नमबर वन से तो लव लस्ट और लॉस की हम रिडिंग कर रहे है और पाइल नमबर वन में है बीके एच पी एस एक्स याईजे अन्यू टाब्लू और जैड यह है हमारा पाइल नमबर वन तो गाइस देखते हैं कि आपके पार्टर आखिर आपके लिए क्या महसूस कर रहे हैं धेर सारा इमोशन्स फीलिंग्स यानि कि लव महसूस कर रहे हैं या फिर स्रिफ आपको आपको जो है पाने की उनमें बहुत ज़्यादा ख्वाईस है आपकी तरफ अट्राक्ट हो रहे हैं आपको आपके साथ जो है रोमांस करना चाहते हैं इस तरीके की फीलिंग्स उनके मन में है यानि कि लस्ट या फिर लॉस्ट की भावना यानि कि रिग्रेट की भावना पस्तावे की एनरजी खो देने का गम यह सारी चीज़े है तो देखते हैं सबसे पहले हम यह वोस की तरफ से क्या निकल कराता है ठीक है लव लस्ट और लॉस फॉर पाई नंबर वन मैं यहां से तीन कार्ट्स ले रही हूं गाइस पहला है कॉंसियसनेस वाव थड़ाई चक्रा ओपनिंग का कार्ड होता है यह हीलिंग एंड वी हैव रिसेप्टिविटी चलिए यह तीन कार्ड्स मैंने ले लिए है आपके पार्टनर के लिए गाईस कॉंसियसनेस हीलिंग और रिसेप्टिविडी यह तीन कार्ड्स यहां पर आये हैं चलिए देखते हैं कि इन तीन कार्ड्स को जो है सपोर्ट कितना करता है हमारा टैरट क्यूंकि इनका जो मतलब है वो मैं आपको थोड़ी दिर बाद समझाऊंगी कि इनका मतलब क्या है प आगरूख होने को दिखाता है जो चीजे मतलब जो चीजे ना इनके आँकों के सामने परदा पड़ गया था अच्छा अच्छी चीजों को भी यह पूरी नजर से देखा करते थे तो उन सारे चीजों का परदा हटने का जो है कॉंसियसनेस जिसे हम कहते है कि होस में आया है इनसान है ठीक है तो देखते हैं कि आवेकनिंग हुई है या नहीं तुकि यूनिवर्स ने तो हमें कह दिया है कि इस इंसान के आवेकनिंग हो रही है है ना लव लस्ट और लॉस फॉर पाई लंबर वन लट्स सी क्या निकल कर आता है we have the wheel of fortune we have the eight of cups wow we have the death wheel of fortune के साथ death आ गया पाई लंबर वन क्या बात है and we have the six of vans our bottom में ace of vans के एनरजी आई है we have the two of swords eight of vans nine of pentacles and we have the high priestess and bottom ten of vans energy देख लीजिए तो guys चले अब start करते हैं आपकी reading को और आपको बताते हैं कि इस इनसान के energies कैसी है love lost और loss for pile number one universe ने भी हमें कुछ संकेत दे दिये है अभी जहाँ पर जो दो cards आए हैं guys इन cards को आप ध्यान से देखें सबसे पहला जो आया है consciousness का card दूसरे energy आई है healing की energy अब ये दो cards क्या बताते हैं कि आपके portion के मन में अभी गहरा घाव है चोट लगी है देखें ये center of point center point जो होता है आपको दिखीगा heart center है ना ये heart chakra का card होता है और heart chakra के space में ही इस इंसान को pain हो रहा है देखें और जगे पर दर्द नहीं है जो दर्द की वज़य बनी है वो heart chakra में ही यानि कि center center में ही इनको दर्द हो रहा है और आप जानते हो ना कि heart का connection किस से होता है heart का connection हमेशा emotions से होता है feeling से होता है relationship से होता है प्यार से होता है तो इस इंसान की जो दर्द की जो वज़य बनी हुई है वो इनका दिल है और दिल से जुड़ा हुआ रिस्ता है इस इंसान को किसी और चीज़ से तकलीफ नहीं हो रही है ये इंसान इतना ज़रा मायूस है इतना ज़रा दर्द में है इस कदर ये इनसान आपने अंदर में एक खामोसी महसूस कर रहा है, ये इनसान ने कहीं न कहीं जो है उपरवाले का definitely help मांगा हुआ है, ये temperance के energy होती है, जो बताता है कि इस इनसान में जरासी भी energy नहीं है, जरासी भी उच्छता नहीं है, जरासी भी मन के अंदर खुशया है क्योंकि जब इंसान का सेंटर पॉइंट ही जब काम करना बंध हो जाए आप जानते हो नगा इसकी इंसान का दिल अगर धड़कना बंध हो जाए तो इंसान की हालत क्या होती है फिर उसका कोई कोई अंक काम नहीं करेगा क्योंकि दिल धड़कना बंध हो जाता है तो इंसा इन På your जड़ा को है कि औरने की कोंशि disruptive कर रहे है पुरानी यादों को मिटाने की कोशिश कर रहे हैं पर इनका दिल का जख्मिना इतना गहरा है कि इनसा घ। नहीं हो पार है थीक है तो यह पहली ए नर्जी उनकि healing को लेकर दर्थ को लेकर जो है universe ने हमें बताई है आप देखे consciousness जिसके बारे मैंने आपसे कहा था कि इनका तीसरा नेत्र खुल चुका है थड़ाई चक्रा उपनिंग का कार्ड होता है लेकि कल तक अगर यह इंसान सचाई को नहीं देख पा रहा था कल तक इस इस इंसान के आखों में कही न कहीं परदा पड़ावा था आपके और इनके relationship को लेकर भी हो सकता है कि इनसान बहुत ज़्यान नेगरटिव था या इस इंसान में जो है courage नहीं थी या फिर यह इनसान आपके रिस्ते को पहचान नहीं पा रहा था आपके qualities को पहचान नहीं पा रहा था आ चीजों को समझने लगे है इनका जो है बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर मैं देख रहूं कि development हो रहा है धड़ाई चक्रा ओपनिंग का मतलब है कि परदा हटना जो परदा इनके आँकों पर लगा हुआ था वैसे भी मैं देख रहूं कि हाइप पर काड़ आया हुआ हुआ ह तो हो सकता है कि बहुत सारी गलत फह्मियों का सिकार आपका portion हुआ है या इस रिस्ते को लेकर बहुत ज़्यादा यह इनसान यूना इस रिस्ते को लेकर यह इनसान बहुत ज़्यादा कुछ कर नहीं पाया बहुत ज़्यादा गलत फह्मिया पैदा हुई है या किसी और ने किया गया है आपके भारे में आपके खिलाफ लोगों ने कुछ इनको भड़काया है इनको जो है इनको आपके बीच में फूट डालने की कोशिश की मत भेज प्यारा करने की कोशिदे किये तो इनका जो है ओपनिंग नहीं हुआ था यह चीजों को मतलब जो लोग कह रहे थे उन्हीं पर भरोसा करते थे लोगों की बातों पर जल्दी आ जाते थे हैंना बहुत जादा जो है यह इंसान आपके साथ कुछ चीज़ें डिसकस भी नहीं कर अब आपके relationship को लेकर आपको लेकर बहुत जादा यह positivity महसूस कर रहा है positive side इनका हमें देखने को मिलता है ठीक है तो यह एक awakening की energy निकल कर आई है तो चले बात करते हैं उन cards के बारे में कि इस इंसान की मन में अभी आपके लिए क्या है love है lust है या loss है तो मैं आपको बता इस इंसान की मन में अभी आपके लिए गहरा loss वाला feeling चल रहा है क्योंकि देखे यही main card है समझ गई यही main card है जो इनके मन की भावना को दिखाता है कि यह अभी इस कदर अपने अंदर एक एक ऐसा गहरा बेचे नहीं महसूस कर रहा है pain महसूस कर रहा है heart broken condition इस इंसान का है है ना यह इनसान जो है ठक चुका है यह इनसान हार चुका है इस इंसान अपने आपको संभाल नहीं पा रहा इस कदर जो है आपका चला जाना आपका इनसे रूठ जाना या इनका किया गया पुरा behavior पुरा जो character था जो भी था इनका guys है ना उसके वज़े से इंसान बहुत तिंपरंस में इन्हें तब जाता है एक तो ने पस्तावा हो रहा होता है और वो इस तोर सांजे माफी मांग रहे होते हैं वह इस वर सरे चाहते है कि मेरी situation को बदल दो मैं इस पेन को परदास को बहुत करकता ही सब्सक्राइदा ही आई हैं यह तो फलतको कोई बहुत बड़ी गलती हुई है जिसके वज़े से यह खुद को माफ नहीं कर पा रहे तो आपको समझना है कि इस इंसान को लॉस हो रहा है इनको लग रहा है कि इनोंने गुमा दिया इनोंने खो दिया और यह जो है रिग्रेट यहां पर चल रहा है ठीक है अब दूसरा का पड़ाया है जो है हमारा eight of cups अब यह एनरजी हमें क्या बता रहे है एनरजी भी देखी लॉस वाली एनरजी है है चला जाना छोड़ देना ब्रेक अप हो जाना रिस्ते से दूर हो जाना एक इंसान तनहा रह गया दूसरा इंसान चला गया जिंदगी से निकल कर प्यार वह जो गया है जो छूट गया है वह वापस आ जाए जिसे हम वापस पास सके तो यह देके लॉस वाली फीलिंग है समझ गए तो यह इनसान बहुत बड़े हैवी लॉस को महसूस कर रहा है अभी इस वक्त इस रिस्ते को और आपको गुमा कर आपको खोकर समझ गए अब बात कर दोते हैं कि वह परिस्तीतिया क्या है जिसकी वज़े से यह इनसान लॉस तो महसूस कर रहा है तो वापस आने की कोशिस नहीं कर रहा है क्या वज़े है है और यह इह इंसान हमेशा temperance के ही mode में रहेगा क्या ही इंसान हमेशा guilty करता रहेगा या आकर आपके सामने उन mistakes को accept करेगा कि मेरे से गलती हुई है है ना तो accept करना बहुत important बहुत बड़ी बात होती है relationship में अगर कोई जुकता है तो वो बहुत बड़ी बात है तो क्या ये इंसान सामने आकर जुकेगा क्या वो इंसान आप से माफी मांगेगा और ये इंसान क्या आपको फिर से relationship का proposal देगा क्या इस इंसान की वापसी होगी ये सारे चीज़ें भी जानना बहुत जरूरी है और मुझे अब बहुत खुशी हो रही है ये देखता होग Meu इस इंसान को लग रहा है कि इनौने अपने जिन्ददगी अभरी के एक हैम हिस्से को हुआना बहुत मजभूत एक कड़ी थी इनके जिन्दगी की जिससे इन्होने तोड़ दिया है लॉस कर दिया है खो दिया है तो यह अच्छा अच्छा एक जो है प्रोग्रेस मुझे इनकी अनरजी में नजर आई है जो इस कॉंसिसनेस के वज़े से ही हुई है देखें इनकी बहुत खुब सरे ढंग सरे डेवलोपमेंट हो रही है आप जरा भी जो है नेगरिटिव मत होता है जिस इंसान में पस्तावे की भावना नहीं होगी जो इंसान हमें सापने आपको सुपीरियर महसुस करेगा कि गलती स्रिफ आपकी थी स्रिफ आप भी मुझरिम हो आपने ही गुना गया है आपने ही सारी गलतिया की है तो ऐसा इंसान कप करेगा तो यहाँ पर जो है realization का process चल रहा है जिसके वज़े से ही आपकी इस बंदे को आपकी कमी का हैसास हो रहा है तो देखें वो चीजें क्या है जिसके वज़े से ये इंसान अभी temperance में है यानि कि लेट कर रहा है डिलेज कर रहा है इंतजार कर रहा है तो वज़े है सबसे में जो निकल कराई है वो है हमारा 10 of friends का card जो बता रहा है कि pressure है इनको है ना इसमें कोई डाउट है ही नहीं कि आप दोने के relationship में या तो कोई ना कोई बहुत heavy pressure है है यह energy आपके तरफ से भी हो सकती कि आपके family या फिर आपका जो background है आपकी जो society है उसके उससे यह compete नहीं कर प हुआ है जिसके वज़े से यह साहस नहीं कर पा रहा हिम्मत नहीं कर पा रहा है और इन्होंने कहीं न कहीं give up किया है ठीक है इस रिस्ते को give up किया है क्योंकि यह इंसान बहुत जारा बोज में था तकलीफ में था है और इस card की वज़े से इस बोज की वज़े से इस heavy burden की से सिचेशन पैदा होते गए आप दोने के रिलिशन्शिप में जैसी प्रॉलम स्टार्ट होती गई इस इंसान ने क्या कि चलो अब साइध मेरी किस्मत में ऐसा ही है जो मुझे मिल रहा है वही अब एक्सेप्ट कर लेते हैं साइध हमारे रिस्ते का अंजाम यही होना था लड़ नहीं पाए तो प्रॉलम्स को जैसा आ रहा है उसे इस इंसान ने रिसीव कर लिया मतलब उन्होंने लड़ने की कोशिश नहीं की उन्होंने फाइट बैक करने की कोशिश नहीं की और यही सबसे बड़ी प्रॉलम्स आपकी इस पोर्शन के एनर्जिस में मैं देख करता जलागाल लेता जलागए आ ना कभी बी जो है लड़कर कि नहीं मेरा प्यार सच्चा है मैं इस इंसान के बीना नहीं जी पाऊंगा तो लड़नी कि जो एक खुबी होती है वो खुबी मुझे इस इंसान में थोड़ी से कम नज़र आई है पर अच्छी बात है कि देखे इनों ने जो है इनकी इनको जो है अब समझ में आ रहा है कि मुझे फाइट बैक करना चाहिए था मुझे इस रिष्टे को बचाने के लिए कुछ करना था क्योंकि मैं वह सी इंसान की बीना मेरे जिन्दकी बिल्कुल अ धूर्य है उस इन्सान की भीना तो मैं कहीं पर भी जो है कर interrupted कमने ही और दिल का ऐसे ने देदा गया हाहाँ से समझोटा करने वाले एनरजी होती है和ی कि जो जो हाल ने दिए यूससे ही जो है अप्सम्प करते चले गए कि के लेकर इनका नजजरिया क्या है तो प्रिवस्त कैसा महीं करके है की दिया आपके नीकल कर Dorothy है वह है नाइन ऑफ पैंटिकल्स का मतलब क्या होता है हर चीज में पर्फेक्शन की एनरजी होती है आप में जो है आप में वो सारे टैलेंट है आपको जो इस वर ने बनाकर भेजा है ना आपको किसी कमी के साथ बनाकर नहीं भेजा है अगर अगर कोई इंसान आपको ऐसे अगर को समझ कर आप उसे पार्टनर के तरफ देख रहा है जो सारी चीजों का भाड़ ले सकते हो जो सारी चीजों को जो आपने दाहित्तों समझ कर आप उसे पुरा कर सकते हो और ऐसे ही इंसान को हम अपना लाइफ पार्टन बनाना भी चाहते है कि नहीं तो आपके पोस्टन भी आपके लिए वैसा ही मैसुस करें कि इस इंसान में चाहूं तो भी ढूंड कर एक गलती नहीं निकाल सकता यह इंसा परेखण इंसान को ही आपके पोस्टन ने दूर कर दिया क्योंकि इंसान नहीं था इनकी नहीं ती इंसान भूल गया था और कि इस वर जब किसी से किसी को मिलाता है तो किसी कारण से मिलाता है और एक बार जो चीज़े खो जाती है जो जो जीज़े हमें मिलती है और उसको हम ग्रैब नहीं कर पाते हैं उसकी हम अवहला करने लगते हैं उसके हम गदर नहीं करते रिस्प्रक्ट नहीं करते तो इस वर उ इन्सान ने सोचा है उन्हीं के पीछे इंसान गया है और आपके कदर कभी हो यह नहीं कैते हैं कि गलत संगत में इस इन्सान पढ़ा हुआ है तो अब जाकर देखें इनकों इन सारे चाहस भी हो रहा है और बात आम जितनी भी बड़ी कर लेगा है हम कुछ भी कह ले ना कि फलाने ने ये कर दिया, धिमकाने ने ये कर दिया, उसकी बातों में आ गया, दोस्तों की बातों में आ गया, परिवार की बातों में आ गया, थर्ड पार्टी की बातों में आ गया, यह सारे बक्वास चीजे होती है, क्योंकि यहाँ पर जब ऐसे कार् अपने कर्म सब्सक्राइब और dh, तो तो हमस्क्रा आप इस दोस्द के लिए पर वगए ही, आप आप साफ और विगाढ़ा से यह आप सुधार रहे हैंचे और करमा की वज़ेelfyॉत सर्मा की वज़े से ही जो है relationship ending इंद में जो है मुझे end नजर आता है है ना रिस्ता जो है बंद हुआ तूट गया डेरेंट पर पहुँच गया है ना marriage की बाते problems बनकर खड़ी हुई फैमली की बाते problem बनकर खड़ी हुई intercast का matter हो सकता है interreligion का matter हो सकता है society जो है different है उसका matter हो सकता है तो बहुत सारे issues आपके दोनों के बीच में आकर खड़ी हुई है पर main जो है ना कहते हैं कि मुकदर का सिकंदर समझ गया है यह वही बात है ना कि जब तर यह wheel of fortune यानि कि right timing divine timing आप दोनों के relationship में नहीं आती थी तब तक जो है चीज़े बिगरती ही जानी थी इसे end होना ही था तो वह हो भी चुका और we death के रहा है doubts को दिखा रहा है और अंधेरेपन को दिखा रहा है और साथ ही साथ बहुत बड़े कार्ट जो हमें death के energy आई है और we love fortune आया है यह बता रहा है कि सारे के सारी जो भी अभी गलत timing चल रहा है जी आई टाइमिंग का ही खेले यह अभी जो है आप दोने के रिस्ते में समय चल रहा है गलत मतलब wheel of fortune घूमा तो है पर कैसे घूम गया रिस्ते को तोड़ने के लिए गूम गया पर अभी आपके और इनके relationship में wheel of fortune आया है fortune को बदलने के लिए यानि कि आप दोनों के मुकदर को बदलने के लिए किसमत को बदलने के लिए भागे को बदलने के इनसान आपके साथ beginning करेगा पस्तावे के बाद आपकी value समझेगा और इनसान आपके साथ beginning करेगा नया स्टार्ट करेगा नया सिरे से आप दुनों का लव आप दुनों का relationship फिर से आगे बढ़ेगा कितना अच्छा बात है कि कल तक तो यह इनसान दिखे अंधेरे में था य जो लोग इसे सिखाता गया वही इनसान सुनता चला गया receive करता चला गया इसने कभी आपके सचे प्यार को receive किया ही नहीं इस इनसान ने आपके कभी कदर की ही नहीं है ना आप इनके लिए मरते चले गए और यह इनसान जो है दूसरों की सुनता चला गया तो ऐसे में रिस् करने के लिए समझ गए तो देखे बॉटम में एस ऑफ वैंट्स भी आया है जो बता रहा है कि बाउजुद इसके की तमाम यहां पर जो है बोज है तमाम यहां पर दाइत्व है बहुत सारी चीज़ों को लेकर रेस्ट्रिक्शन्स है रोक है इसके बाउजुद भी आप दुन न्यू बिग्निंग भी यहां पर होगी और डेफिनेटली होकर रहेगी क्योंकि वील ओफ फोचन विड्ट आया है जो बता रहा है कि खतम हुआ अप सुरू होगी और आ चुका है डिवाइन टाइमिंग सही समय आ चुका है है ना तो इसलिए जो है गाईस न्यू बिग्नि तरफ रहा है कि कहीं और साधी कर लो आप चाहरे हो इनके साथ घर बसाना और यह साइथ हो सकता है कि किसी और की तरफ जो है इनको सबर जस्ति कि कहीं और साधी कर लो कि किसी और को पसंद कर लो अपने कास्ट में कर लो अपने सोसाइटी में कर लो पैसे वालों से कर लो जो बी है यहाँ पर रिस्ट्रिक्शंस ब्लाउगे बहुत सारे हैं और यह ब्लॉकेशन के साथ आप दूने के बीच में एक नई बिगनिंग भी स्टार्ट हो जाएगा इन्सान पहले की तरह ही आपकी तरफ एट्राक्ट होता हुआ आपकी तरफ खिसता ही चला आएगा और यह इनसान आएगा हैवी हैवी रिग्रेट के साथ बदल कर आएगा सुधर कर आएगा आपके लायक बन कर आएगा और यह इनसान देखे इन्हें आना ही होगा इन्हें आना ही होगा क्योंकि कर्मा पटक कर फेकेगा इनको आपकी रहे हैं कि इन्होंने आपको खो दिया है और यह इंसान जो है अभी भी आपके लिए बहुत जादा सोचता है सोच रहा है यह इनसान है ना और इनकी सोच को मुकमल करेगी हमारी यह विल फॉर्चुन की एनरजी जो निकल कर आई है ठीक है आपको यहां पर इस तोरे गाइड आपके लिए क्या है आपके पोसन के एनरजी या फिर आप दोनों के लिए कुछ अब कर दो सेवन चक्रा और कहेंशल देखे यह क्राउन चक्रा अगेन आपके रीडिंग में जो है क्राउन चक्रा की अनरजी निकल कर आई है और यह इनका दिमाग काम करता था यह इंसान अंधेरे में था टोटल ब्लैंक था यह इस वज़े से तो ऐसे नेगटिविटी ने इनको घे है रखा था हैना नेगर्टिव साया बहुत है आपके पोस्टन की माइंड में समझ गए तो अब इनका जो है ओपनिंग डेफिनेटली ब्लॉक इस यहाँ पर क्राउन चक्रा का यह खुला हुआ है और यह चीज़े बहुत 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 धंक से मतलब इनको क्राउन चक्रा डेफिनेटली ओपन हो चुकी है यहाँ पर और इस इंसान की अभी लॉस वाली चल रही है और मैं बहुत चल देख रही हूं कि डिवाइन टाइमिंग जो आई है वह खुबसर ढंक से आप दुनों का रियूनिन भी करवाएगी और रियूनिन हो करी रहेगा वीडियो पर एक एक लाइक कर दो गाइस लाइक करें शेयर और सब्सक्राइब कर देना मैं मिलूंगे आपसे फिर से नेक्स रिडिंग में तब तक आपको अपना अपना भरशा ख्याल क्योंकि मैं करती हूं आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार I love you all take care नमस्ते और गाइ लव वाली है लश्ट वाली है या फिर लॉस वाली है यूनिवर्स की तरफ से मैं तीन एनर्जीस ले रही हूं देखते हैं यहां से इनके एनर्जीस कैसे निकल करा दी है गोईंग विद अफ्लो नॉट बैट विए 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 अधर वर्ल्ड ओ ओ ओ नमबर टैन एंड वन मोर माइंड तो चली राइज इनकार्ट का मतलब क्या है और इसके बाद मैं टैलर्ट से भी करूंगी तो पहले इनको समझा देती हूं कि इस वर आपके पोर्शन के बारे में आपको क्या जानकारी देना चाहते हैं क्योंकि उनको समझना बहुत इंपॉर्टन्ट है ठीक है सबसे पहले अभी देखते हैं गोईंग विद फ्लो यहां पर आया है इस वर एक आपको गा लग रहा है यहां कि अभी वो सही समय नहीं आया है आपको एकसेप्ट करने का या आपके प्यार के तरफ वापस आने का या फिर जिनको ऐसा लग रहा है कि लड़ नहीं पाएंगे आप में वो इस्ट्रंट नहीं है आप दुने के बीच में जो है बहुत सारा गैप है अभी मुझे आपको बतानी है सिर्फ इस कार्ड के बेसेस पर आप जो है तंक्लूजन पर मत पहुंचो फैसले पर मत पहुंचो इस तो अभी आपसे कहरें कि अभी के लिए जैसा चल रहा है तुम वैसा चलने दो इसके साथ फाइट बैक करने की कोशिस मत करो इसके साथ ल उनको जैसा दिया है बस go with the flow बहुत कोई भी चूचा चपटे नहीं करनी है कोई जो है नहीं करना है complaints नहीं करनी है demands नहीं करनी है just चलते चले जाओ बहते चले जाओ क्यों जानते हो क्योंकि यहां पर देखे इस्वर ने क्या कहा है तुम दोनों तो एक दुसरे के लिए ही हो we are the world आपके person भी आपसे यही कहना चाहते है कि तुम मेरे हो मैं तुम्हारा हूँ हम दोनों ही मिलकर एक दुन्या को बनाते है हम दोनों के साथ ही यह दुन्या बनती है हम दोनों ही एक दुसरे में समाये हुए है हम दोनों कभी एक दुसरे से जुदा है ही नहीं और यह काड हमें आपके person आपके लिए यही feel कर रखा है साथ में युनिवर्ज भी आपसे कह रही है कि जब तुम दोनों एक दूसरे के लिए बने हुए हो तो तुम्हें घबरानी की जरूत नहीं है अब भी बस इस सेटेशन को सहते चले जाओ हार मत मानों है ना तुम्हारे लिए कुछ बहतर आने वाले दिनों में रखा हुआ है लिखा गया है तुम दोनों जो है दो जिसम एक जान हो ये कार्ड़ वही तो होता है ना गैस आप दोनों की मिना कुछ है ही नहीं दुन्या में आप दोनों की हर सुख आप दोनों के साथ है आप दोनों का दुख आप दोनों के साथ है आप दोनों का लाइफ में आगे भढ़ना आप दोनों के साथ है हर चीज एक दुश्य के साथ जुडा हुआ है तो अभी आप क्यों घबरा रहे हो क्यों घबरा रहे हो आखिर इतना सारा जो उतार चड़ाओ आ रहा है अप्र डाउन आया है रिलेशिंशिप में वो सायध किसी चीज का एक हिस्सा है कुछी कर्मा का एक हिस्सा है इसलिए तुम्हें इसे पार करना होगा बहते चले जाओ बस समझ गए न क्योंकि फाइनली जो है अल्टिमेटली जो है विन यहाँ पर जीत यहाँ पर किसकी होने वाली है आप देख लो आपके पोजन भी आपसे कह रहे हैं हम दोनों एक दुस् इनसान के इंसान सही सही नहीं ले पा रहा सही सही चीजा सोच नहीं पा रहा इसान बिलकुल दिमाग से यानि कि मेंटल अ मेंटलप्रेशर सकार वी मेंटल युल्हा.. ठीक है कि क्यों ये इंसान इतना जारा परिशान महसुस हो रहा है परिशानी की वजह क्या है क्या इस इंसान को आपके लिए लव है क्या इस इंसान को आपके लिए लस्ट है या फिर इस इंसान को लग रहा है कि इनोंने आपको खो दिया तो परिशानी की वजह क्या है इस्वर ने तो हमें फैसला ही दे दिया है कि आप दोनों एक दूसरे की दुनिया हो और जब साइकल जैसे चीज़े आती है तो गोविता फ्लो करना ही पड़ता है समझता करना पड़ता है जिन्दगी में कही न कहीं समझता आपके पोर्स ने भी क्या है और आपने भी क्या है love, lust and loss for pie no 2 love, lust or loss for pie no 2 how this person is feeling right now four of pentacles the moon ace of pentacles we have justice and bottom of a deck eight of swords major arcana two big cards are in your poison garages me okay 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 two of cups look at this we have nine of swords we have eight of swords eight of swords two bar energy me and the one last is two of pentacles with justice again justice here and justice here look at this awesome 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 energies तो चली गाईज आप डिले नहीं करते हैं आपको फटा फट सी साइन और अलिमेंट बता देती हूं जैसा कि मैंने आप से कहा कि आज लिब्रा और पाइसे बहुत स्ट्रॉंग है और स्ट्रॉंग जारा लिब्रा आज नजर आ रहा है ठीक है क्योंकि दो कार्ड जो है लिब् सबसे पहले हम बता दे कि टू अफ काप्स आ गया तो आपके पहले हम बता दे कि टू अफ काप्स आ गया तो आप सवाल ही पता नहीं होता कि मैं यहाँ पर यह कह दू कि इस इंसान को आपसे प्यार नहीं है और इसका दिल आपके लिए नहीं धड़कता है यह इंसान आपसे प्यार नहीं करता है यह इंसान आपको भूल चुका है यह इंसान आपसे दूर हो चुका है नहीं सवाल नहीं पैदा नहीं होता कैसे किस मूँ से मैं आपसे कह दू that this person don't love you क्योंकि यह तो देखे दो जिसम एक जान वाली energy होती है आप जानते ही हो है ना तो यह इंसान आपसे unconditional प्यार कर रहा है इस इंसान की अभी जो गहरी feeling है वो है आपके लिए love वाली feeling यह इंसान आपको अपना जिसम मानता है यह इंसान आपको अपने अधरकन मान रहा है अपन कहां दूर चला गया है मैं उसे कहां ढूंड़ू है ना उस इंसान के बिना मैं जो है परिशान हूँ उस इंसान के बिना मैं तकलीफ में हूँ इस इंसान के बिना मैं कुछ सोच नहीं पा रहा उस इंसान के बिना मैं कुछ कर नहीं पा रहा क्यों मेरे mind के अंदर इतनी जब हम तरट से निकालेंगे तो देखे आपको वजह मिल गए है इस इंसान का के बात झ॥ी वात यहां पर करते हैं यहाँ पर दीखें दूसरी भी फीलिंग निकल कर आई है जो मैंने आपसे कह दिया था कि इस इंचान की एक नहीं दो भावना है एक तो जबर जस्त प्यार वाली भावना है जो यह आपके लिए महसुस कर रहा है दूसरी भावना यहाँ पर रिग्रेट वाली है यान को हनीमून के लिए ले जाना है आपके साथ टाइम स्पेंड करना है नहीं इनके मन में दूसरी भावना है लॉस वाली भावना क्यों ऐसे ही मैंने कह दिया तुक्का लगा कर कह दिया कि यह लॉस महसुस कर रहा है अपने सची प्यार को गुमा दिया है ऐसे ही महसुस कर रह कर आपसे आपसे दूर हो कर आपके प्यार से वंचित हुआ है ये इनसान इसी वज़े से इनको हो रहा है रिग्रेट यहां पर बहुत बड़ा पस्तावा बहुत बड़ी जो है तकलीव रहरे कर ये इनसान जो है रो रहा है रहरे कर ये इनसान अपनी गलतियों पर पस्ता रह रहे कर इस इंसान को आपकी याद आती है रहे कर इस इंसान को आपका प्यार याद आता है यह आपको मिस्स कर रहा है यह आपके बीना सो नहीं पारा यह आपके बीना जाग नहीं पारा मतलब किसी वी काम को करते हुए इंसान कर नहीं पारा आपके बीना समझ गए तो मैंने अपने प्यार को समझ लिया होता कास मैंने इस प्यार को उसी वक्त बचा लिया होता तूटने से बचा लिया होता दूर होने से बचा लिया होता ब्रेकप से बचा लिया होता से बचा लिया होता कास मैंने वह मिस्टेक्स ना की होती जो मैं कर चुका हूं समझ गए तो there is two feelings, love and lost वाली feelings, यहाँ पर चल रही है, अब बात करते हैं, उन cards के बारे में, जो यहाँ पर निकल कर आया है, the moon का card, अब यहाँ पर क्या बताता है, पहले भी वही समस्या थी, अभी भी यहाँ पर वही समस्या नजर आती है, पहले भी आप नजर आ रहा है, कि मैंने आप से क्या कहा था, going with the flow, यादे कोछ चीज़ा ऐसी होती है जिन्दगी में, जिससे हम solve नहीं कर पाती, जिसका समाधान हमारे पास नहीं होता, तो ऐसे वक्त क्या करना है, go with the flow, जैसाथ चल रहा है, उसे चलने देना है, accept करना है ना, तो आपके पोल्सन ने भी तो यही किया था, गाईज, है ना, कि वो आपको commitment नहीं दे पाए, आपका साथ नहीं दे पाए, आपसे बहुत सारे अपने secret सी इंसान share नहीं कर पाया, अपने दर्द को नहीं बया कर पाया, आपको समझा नहीं पाया, कि किस वज़े से मैं तुम्हारा साथ नहीं दे पारा, किस वज़े से मैं तुम्हारे साथ रिस्ता तो उड़ाओ, तो बहुत सारे चीज़े एक गहरी खाई, मतलब खाय के अंदर आप जितना चले जाओ ना, अंदर वहाँ पर अंधेरा ही मिलेगा, तो वैसा ही ये इनसान भी अपने secret के अंदर था, इन्होंने कभी आपको खुल कर अपने problem shared नहीं की, आपको खुल कर अपने तकलीफे नहीं बताए, कि किस वज़े से ये आपको commitment नहीं दे पा रहे, आपका साथ नहीं दे पा रहे, प्रालम्स तो एक commitment का phobia ही है, मुन का कार्ड बता रहा है कि commitment का ही डर था, जिसके वज़े से कही न कहीं समझोता यहाँ पर किया गया है, तो समझोता यानि की commitment को नहीं दे पाना और इस इंसान की मन के अंदर अभी भी देखे इतना दर्द है इतना आपके लिए प्यार है इतने सारी emotions है इतना ज़रा regret है पर वो सारी की सारी भावना है वो इंसान अभी आपसे छुपा रहा है मून का CARD को यहां बहुँन का CARD का CARD के यहां पर आया है कहीं नहीया इतच्टित्यों का सामने जुका नहीं यह कहीं कहीं नहीं बादे सबka क्याओं कि इनको जबर जस्ती अपने प्यार की पास जाने से रोका जा रहा है समझो ना गाईज समझो यहाँ पर मैं आपसे क्या कहने की कोशिस करूँ कि आपके आप दोनों के बीच का प्यार इतना गहरा है मतलब जिसे तोड़ने के लिए यहाँ पर बहुत सारी साजी से हो रही है समझ के बहुत सारी जो है इस इंसान को इतना जड़ा मजबूर कर दिया गया है कि यह इंसान घुटन में है क्योंकि यह आपसे प्यार करता है और अपने प्यार के पास आ नहीं पा रहा है देखो दो तो कार्ट देख लो यह दोनों ही कार्ट बताते है कि इतने सारे मतलब इनको towards का मतलब क्या होता है towards का मतलब हमेशा परिवार होता है मानने ताइ होती है धर्म होता है family का रुथभा होता है तलवार जानते हूं ना कि Raja Maharaja होने क्या किया है तलवारों की दोरह जंग लड़कर अपने मान मर्यादर की इज़द करने के लिए है ना बहुत सारे राजा महाराजा लड़े हैं है ना कई कई जो है परिवार ध्वस्त हो गए है ना मान मर्यादा की चक्करों में है ना तो तलवार हमेशा मान मर्यादा इज़त को दिखाता है तो यहां पर भी मैं कहीं न कहीं देख रहे हूं कि इसी इज़त का वास्ता देक और। ऑन मरयात्ता धरम का वास्ता देखर आपके पैरों पर इतनी सारी बेड़ियां डाल गया है ये जो समाज है Westminster की इसके वजे से इसन्सान अपने सचे प्यार की पास आने से कत्रा रहा है डर रहा है और ये इसाइन इसकी हिस्कीचाबी रहा है और इसाइन इसक्के प्यार यह इंसान अपने आपको trapped महसुस कर रहा है, बंदनों में महसुस कर रहा है, यह इनसान स्वतंतर्सा महसुस नहीं करता। आजादी महसुस नहीं करता कि खुलकर हो अपने प्यार को अपना सके। क खुलकर आपको अपनी बातें, बता सकेcenữa कमिट्मेंट दे सके है न… आप देखें यहां पर आया है Four of Pentacles का card, यह energy भी हमें साफसा बदा रही है, कि इस इंसान का आपके लिए सुर्फ प्यार नहीं है, इस इंसान का तन आपके लिए, इस इंसान का सारा सपना आपके साथ जुड़ा हुआ है, इस इंसान की धटकने आपके साथ जुड़ी है, इन इनका विष्ष हो आप वो हो जो इस इनसान के मन को सुकून देते हो इस तरीके से इनसान आपके ऊपर डिपनेंट है हर चीज के लिए आप पर निर्भर है इनसान समझ गये ना गाइज इनसान आपको खोकर भी खोना नहीं चाहता इस तरीके का जो है एक कसिस मुझे आपके पोसन के अनरी शिर्ज मिन नजदा आती है बहुत प्यार करता है यह इंसान और आपके बिना ही इनसान जी ची रहा है और अब भी आपको भूल नहीं पा रहीं अब यहां पर आया है जरेत जिस का दो कार्ब्र जारा तर दोड़र आपके पोसन के होना था हो गया है दो प्यार करने वालों को दूर कर दिया किस्मत ने या लोगों ने या परिस्तिति ने या फिर कास्ट ने धर्म ने जो जिसने भी यहां पर अन्याई हुआ है इस्वर ही कह रहा है चीक चीक कर हमें बता रहा है जस्टिस नहीं हुआ अन्याई हो गया इन द दोनों वहिं स्वच्ट वापस कराना है जिसके खिलाफ नृक्व दूर किया उसे वापस रेकर आना है। जस्टेस न्याई आप दोनों को ही मिलेगी यहां पर मैं स्रिफ आपकी बात नहीं कर रही ध्यान दीजिए क्योंकि आपका पॉर्षन खुद दुखी है यहां पर सिर्फ आप दुखी नहीं हो भूल जाओ कि आपके पॉर्षन नहीं दिया दोका दे दिया आपसे दूर हो देख रही मैं यहां पर यहां पर यह देख रही हूं कि हालात जो है यहां पर जसलिए inसरा नया यहां पर ऑगा वहाँ यहां चीज़े होने वाली है क्योंकि प्यार बराबर है emotions बराबर है feelings बराबर है this person loves you this person loves you and this person wants to come back in your life again इस इंसानको भी पता है कि मैंने आपके साथ गलत किया है मैं मुझरिम हूँ मैं जानता हूँ मैं दोसी हूँ मैं जानता हूँ और मेरा प्यार सच्चा है तुम्हारे ली तो आपके person की भाउना है वो आपके लिए यही निकल कर आई है गाईस कि यह इंसान अभी दो feelings में है और पहला feeling का जो है, वो है loss, दूसरा feeling इनका जो है love है, justice भी loss को दिखा रहा है, समझ गए ना guys, तो guys ये तो है वो चीज़े जो आपके पोस्टिंग के energy दो निकल कर आई है, अब मैं देख रहे हूं कि Ace of Pentacles का भी card यहां पर आया है, जो बता रहा है कि देर सवेर सुरुवात होगी ही, देर सवेर value भी समझ में आएगी, कि इनके लिए बहतर कौन था, इनके लिए value किसकी है, इस इनसान की जिन्दगी में सबसे बड़ी अहमेत किसकी है, सारी चीज़े value के साथ ये इनसान आपकी जिन्दगी में new beginning भी करेगा, है ना अब डर रहा है, डरने दो go with the flow चल रहा है, मतलब परिस्तित्यों के सामने जैसा चल रहा है, वैसा चलने दे रहा है ये इनसान, पर बहुत जल्दी मैं देखने हूं कि ये बंधन, ये बेड़िया, ये जो है, रूटना, रोना, है ना रोकना, जो भी चल रहा है आपके पोसं के जिन्दगी में, वो सारे चीज़े खतम होगी, क्योंकि हमें मिला है, वी आर दा वर्ल्ड का कार्ड जो बता रहा है, तुम दोनों एक हो, तुम दोनों के एक होने से कोई नहीं रोक सकता, है ना, तो ये बिगनिंग भी डेफिनिटली होगी, इस सरकल से, इस साइकल से, इस कर्मा से आप दोनों बच जो यानि कि ग्रहन का भी समय चल रहा है, तो ग्रहन को भी क्लियर होने दो, परिस्तितियोगों को थोड़ा बदलने दो, इनका प्यार आपके लिए सच्चा है, इसमें कोई डाउट नहीं है, सच्चा प्यार है, इसी लिए सच्चा प्यार वापस आएगा भी, समझ गये, वोइल इसे वापस लेकर आएगा किसी भी दुन्याम के हिस्से में हो कहीं पर भी छुपकर बैटा हो किसी का विसात दे रहा हो किसी के सामने भी क्यों ना जुका हो है ना यह इंसान सारी चीजों को तोड़ कर आपका है आपका ही होने के लिए आएगा तो ऑफ ऐठीकल्स भी इहां पर आया है जगल कर रहा हा दैके माइड और ग१ा माइड और हार्ट तोनों में जगली यहां पर चल रही है। कभी दिल का सुन रहा है तो दिल और दिमाग के बीच में जगलिंग यह इनसान कर रहा है तो चीजों के बीच में आटका है दो सकता चले हैं नजी से देख लेते हैं क्या है कि फाइनेंशिल कॉंस्ट्रेंट्स का कार आया है तो यह मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं आपके पोसन के जिन्दगी में थोड़े से finances को लेकर थोड़े से wealth को लेकर थोड़े से पैसे रूपय को लेकर बहुत टक्लीफ पी चल रही है साइध यह भी एक बंधन का कारण हो सकता है यह इंसान अपने आपको जो weak महसूस कर रहे हैं अपने आपको सक्षम महसूस नहीं कर रहे है आपका finances को लेकर भी problem में आपका person यहाँ पर जूज रहा है, आपको साइद इस वर चाहते हैं कि आपको ये भी समझ में आए, ये साइद ये एक वज़े भी है, जिसके वज़े से इन्होंने back foot किया है, या फिर इन्होंने थोड़ा सा अपने आपको पीछे किया हुआ है, ये आपने वह strength नहीं है, आपको वह सारा सुख देने की, जो इन्होंने आपके साथ वादे किये थे हैं, तो थोड़ी से अभी मजबूरी वाला stage चल रहा है, पर प्यार है, तो प्यार है तो वह आपसे भी होगी, है कि नहीं गाइस, तो गाइस चले इतना कहते वे, अब मैं हूँ आप सबसे बहुत जादा प्यार, I love you all, take care, namaste and bye-bye guys